सभी आधानिय मुख्यमंत्रिगान आप सभी का अनेक महत्वपूर्ण बिंदू उठाने के लिए मैं विशेश रुप से धन्यवाद करता हूँ कोरोना के खिलाफ देश की लड़ाई को अब एक साल से ज़्यादा हो रहा है इस दोरान भारत के लोगों ने कोरोना का जिस तरह मुकाबला किया है उसका दुनिया में उधान के रुप में चर्चा हो रही है लोग उसको उधान के रुप में प्रस्तूत करते हैं आज भारत में 96% से ज़्यादा केसिस रिकवर हो चुके हैं। Fatality Rate में भी भारत दुनिया के उन देशों की लिस्ट में हैं जहां ये rate सबसे कम है। देश और दुनिया में कोरोना की स्थिती को सामने रखते हुए जो presentation यहां दिया गया। उससे भी कई अहन पहलू हमारे सामने आये हैं। दुनिया के अधिकाउंस कोरोना प्रभावित देश ऐसे हैं जिने कोरोना की कई वेवस का सामना करना पड़ा है। हमारे देश में भी कुछ राज्यों में केसी कम होने के बात अचानक से वृद्धी होने लगी है। आप सभी इन पर ध्यान दे रहे हैं लेकिन फिर भी कुछ राज्यों का उलेख हुआ है। महारास्टर हैं पंजाब हैं आप मुख्यमंत्रियों ने भी चिंता व्यक्ति की हैं सिर्फ मैं कह रहा हूं इसा नहीं है। और विशेश चिंता की आप कर भी रहे हैं और करने की जरूर्द भी हैं। हम ये भी देख रहे हैं कि महारास्टर और MP में टेस्ट पॉजिटिविटी रेट बहुत ज्यादा है। और केसों की संख्या भी बढ़ रही हैं बहुत आ रहे हैं। इस बारे में कई ऐसे इलाकों ऐसे जीलों में भी ये वृद्धी देखने को मिल रही हैं जो अभी तक खुद को बचाय हुए थे। सेम जोन थे एक प्रकार से अब वहां पर हमें कुछ चीजे नजर आ रही हैं। देश के सब्तर जिलों में तो पिछले कुछ हपतों में ये वृद्धी 150 प्रसेंट से भी ज्यादा है। 150 प्रसेंट से ज्यादा। अगर हम इस बढ़ती हुई मामारी को यही नहीं रोकेंगे तो देश व्यापी आउटब्रेक के स्थिती बन सकती है। हमें कोरोना की उस उभरती हुई सेकंड पिक को तूरंत रोकना ही होगा। और इसके लिए हमें क्वीक और डिसाइसिव कदम उठाने होंगे। कई जगह देखने को मिल रहा है कि मास्क को लेकर अब स्थानिय प्रसासन द्वारा भी उतनी गंबीरता नहीं दिखाई जा रही। मेरा आग्रह है कि स्थानिय स्थार पर गवनेंस को लेकर जो भी दिक्कत हैं उनकी परताल, उनकी समिक्षा की जानी और उन दिक्कतों को सुल्जाने जाना ये मैं समझता हूं वरतमान में बहुत आवशक है। ये मन्थन का विशह है कि आखिर कुर्स क्षेत्रों में ही टेस्टिंग कम क्यों हो रही है। को ऐसे ही क्षेत्रों में टिका करण भी कम हो रहा है। मैं समझता हूं कि ये गुड गवनेंस की परिक्षा का भी समय है। कोरोना की लड़ाई में हम आज जहां तक महुचे हैं उसमें और उससे जो आत्मविश्वास आया है। ये आत्मविश्वास हमारा कॉन्फिनस ओवर कॉन्फिनस भी नहीं हो जाना चाहिए। हमारी ये सफलता लापरवाई में भी नहीं बदलनी चाहिए। हमें जनता को पैनिक मोड में भी नहीं लाना है। एक भाय का सामराजे फैल जाए ये भी स्थितिन नहीं लानी है। और कुछ सावधानिया बरत करके, कुछ इनिशेटिव ले करके, हमें जनता को परेशानी से मुक्ति भी दिलानी है। अपने प्रयासों में हमें अपने पुराने अनुभवों को शामिल करके रणनेती बनानी होगी। हर राज्य के अपने अपने प्रहोग हैं, अच्छे प्रहोग हैं, अच्छे इनिसिटिव हैं, कई राज्य दूसरे राज्यों से नहीं नहीं प्रहोग सीख भी रहें, लेकिन अब एक साल में हमारी government machine को नीचे तक ऐसी स्थितियों में कैसे काम करना करीप ट्रेनी हो चुकी है। अब हमें proactive होना जरूरी है। हमें जहां जरूरी हो और ये मैं आगरपुर्व कहता हूँ, माइक्रो contentment zone बनाने का विकल भी किसी भी हालत में डिलास नहीं लानी चाहिए। इस पर बड़े आगरप से काम करना चाहिए। जीलों में काम कर रही pandemic जो response teams को contentment और surveillance, SOPs इसकी reorientation की आवश्यक्ता हो वो भी किया जाना चाहिए। फिर से एक बार 4-6 गंटे के लिए बैठ करके चर्चा हो, हर लेवल पर चर्चा हो, sensitize भी करेंगे, पुरानी चीज़े याद भी करा देंगे और गती भी ला सकते हैं। और इसके साथ ही टेस्ट, ट्रैक और ट्रीट इसको लेकर भी हमें उतनी ही गंभीरतास की ज़रूरत हैं, जैसे कि हम पिछले एक साम से करते आ रहे हैं। हर संक्रमित व्यक्ति के कॉंटेक्स को कम से कम समय में ट्रैक करना, और RT-PCR टेस्ट रेट सत्तर पतिसत से उपर रखना बहुत अहम हैं। हम यह भी देख रहे हैं कि कई राज्यों में रेपीड एंटिजेन टेस्टिंग पर ही ज्यादा बल दिया जा रहा हैं। और उसी भरों से गाड़ी चल रही है। जैसे केरल हैं, कुडिशा हैं, 36 गड़ हैं, UP हैं। मुझे लगता है कि इस पर बहुत तेजी से बदल की जरूता है। इन सभी राज्यों में, मैं तो चाहता हूँ देश के सभी राज्यों में, हमें RTP, PCT टेस्ट और बढ़ाने पर जोड़ देना होगा। एक बात जो बहुत ध्यान देने वाली है, वो यह कि इस बार हमारे टियर 2 और टियर 3 शहर, जो शुरू में प्रभावित नहीं हुए थे। उनके आसपास के ख्षेतर प्रभावित ज्यादा हो रहे हैं। देखे इस लड़ाई में हम सफलता पुबग बच पाए हैं। उसका एक कारण था कि हम गाउं को इससे मुक्त रख पाए थे। लेकिन टियर 2 टियर 3 सिटी पहुचा तो इसको गाउं में जाने से देर नहीं लगेगी और गाउं को समालना हमारी व्यवस्ताएं बहुत कम पड़ जाएगी। और इसलिए हमें छोटे शहरों में टेस्टिंग को बढ़ाना होगा। हमें छोटे शहरों में रेफरल सिस्टीम और एम्विलेंस नेटवर्क के उपर विशेज जान देना होगा। प्रेजेंटेशन में ये भी बात हमारे सामने रखी गई कि अभी वाइरस का स्प्रेड डिस्प्रेश्ट बैनर में हो रहा है। इसकी बहुत बड़ी बज़े ये भी है कि अब पुरा देश ट्रेवेल के लिए खुल चुका है। विदेशों से आने वाले लोगों के संख्या भी बड़ी है। इसलिए आज हर एक केस के ट्रेवेल के सूचना सभी राज्यों को आपस में भी साजा करना जरूरी है। आपस में जानकारी साजा करने के लिए किसी नए मिकानिजम की जरूरत लगती हैं तो उस पर भी बिचार होना चाहिए। इसकर विदेश से आने वाले यात्रियों और उनके कॉंटेक्स के सर्वेलेंस के लिए SOP के पालन की जिम्मेदारी भी हमारी अब बढ़ गई है अभी हमारे सामने कोरोना वाइरस के न्यूटन्स को भी पहचाने और उनके प्रभावों का आकलन भी का भी एक प्रश्णा है आपके राज्यों में आपको वाइरस के बेरियंड का पता चलता रहे इसके लिए भी जीनोम सेंपल भी टेस्टिंग के लिए भेजा जाना उतना ही एहम है साथ्यों वैक्सिन अभियान को लेकर कई साथ्यों ने अपनी बात रखी निश्चित तोर पर इस लड़ाई में वैक्सिन अब एक साल के बाद हमारे हाथ में एक हत्यार आया है यह प्रभावी हत्यार है देश में वैक्सिनेशन की गती लगातार बढ़ रही है हम एक दिन में तीस लाख लोगों को वैक्सिन करने के आकड़े को भी एक बार तो पार कर चुके हैं लेकिन इसके साथ ही हमें वैक्सिन डोसिज वेस्ट होने के समस्या को बहुत गंबीरता से लेना चाहिए तेलंग अना और आंधर प्रदेश में दस प्रतिशत से ज्यादा वैक्सिन विस्टेज हैं यूपी में भी वैक्सिन वेस्टेज करीं पर वस आई है वेक्सिन क्यों वेस्टेज हो रहे हैं इसकी भी राज्यों में समिक्षाज होनी चाहिए और मैं मानता हूँ हर रोज शाम को इसके monitoring की ववस्ता रहनी चाहिए और हमारी system को proactive लोगों को contact करके एक साथ इतने लोग मोजूद रहें ताकि vaccine दे, vaccine wastage न जाएं इसकी ववस्ता होनी चाहिए क्योंकि एक प्रकार से जितना percentage wastage होता है हम किसी के अधिकार को बरबाद कर रहे हैं हम किसी के अध अधिकार को बरबाद करने का हमें हक नहीं है स्थानिय तरपर planning और governance की जो भी कम्यां है उन्हें तुरंत सुधारा जाना चाहिए वेक्सिन वेस्टेज जितनी रुकेगी और मैं तो चाहूँगा राज्यों ने तो जीरो वेस्टेज के टार्गेट से काम शुरू करना चाहिए हमारी हम वेस्टेज नहीं होने देगे एक बार कोशिज करेंगे तो इंप्रूमेंट जरूर होगा उतने ही ज्यादा है हेल्थ वर्कर्स, फ्रंट लाइन वर्कर्स और दूसरे एलिजिबल लोगों को वेस्टेज की दोनों दोज पहुंचाने के हमारे प्रयास सफल होगे मुझे विश्वात है कि हमारे इन सामुहित प्रयासों और रन्दितियों का अमल जल्दी हमें दिखाई देगा और उसका प्रणा पिले जरा गया अंत में मैं कुछ बिंदू फिर एक बार दोहराना चाहता हूं ताकि हम सभी इन विश्वाओं पर ध्यान देते हुई आगे बड़े एक मंत्र जो हमें लगातार हम सब को कहना होगा दवाई भी और कड़ाई भी देखिए दवाई मतलब विबारी चली किसा नहीं मान लिजे किसी को जुकाम हुआ है उसने दवाई ले ली सब ली इसका मतलब यह नहीं है कि उसको ठंडी जगा पे बिना सुरक्षा के उनी कपड़े वगर पहने बिना वो चला जाए बारिज पहीं भीगने के लिए चला जाए भी ठीक है तुम्हें दवाई ली है लेकिन तुम्हें बाकी समालना तो पड़े गा ही पड़ेगा इस बिमारी के लिए है अगर हमें टाइपड हुआ दवाई हो गई सब हो गई फिर भी डॉक्टर कहते है वह इन इन चीजों को नहीं खा बार बार लोगों को आगरे करें दूसरा जो मिशे मैंने कहा आर्टी पीसी आर टेस्ट को स्केल अप करना बहुत आवशक है ताकि नए केसिस की पहचान तुन्त हो सके थानिय प्रशासन को माइक्रो कंटेन्मेंट जोन बनाने के दिसा में हमें आगरह करना चाहिए वह वह नहीं पर काम तेजी से करें हम बहुत तेजी से रोक पाएंगे ताकि संक्रमन का दायरा फैलने से रोकने में वह मदब करेगा वैक्सिन लगाने वाले केंद्रों की संख्या बढ़ाने की आवशक्ता है वह प्राइवेट हो सरकारी हो जीतना जैसा आपने मैप देखा होगा वह आपते लिए भी राज्यवार भी बनाया वह सुरू में जो ग्रीन डॉट वाला बताया था देखने से पता चलता है बहुत सारे रहा के हैं कि चाहां लाइट ग्रीन लग रहा है मतलब की हमारे वैक्सिनेशन चेंटर उपने नहीं है और यह तो एक्टिव नहीं है लेकिन उसके अधार पर हमें इंप्रूमेंट करना है हमारे जितने सेंटर्स प्रोयक्टिव होंगे मिशन बोड में काम करेंगे वेस्टेज भी कम होगा संख्या भी बढ़ेगी और एक विश्वास तुरंद बढ़ेगा मैं चाहता हूं कि इसको बल दिये जाए साथ ही एक साल दो साल तीन साल तक खिंचता चला जाएगा एक भुता है वैक्सिन के एक्सपायरी डेट हमें ध्यान रखना चाहिए कि जो पहले आया है उसका पहले उप्योग हो जो बाद में आया है उसका बाद में उप्योग हो अगर जो बाद में आया हुआ हम पहले उप्योग कर लेंगे तो फिर expiry date और wastage की स्तिती बन जाएगी और इसलिए मुझे लगता है कि available wastage से तो हमें बचना ही चाहिए हमें पता होना चाहिए कि यह lot हमारे पास जो है इसके expiry date यह है हम सबसे पहले इसका उप्योग कर देंगे यह बहुत ज़रूरी है और इन सभी बातों के साथ इस संक्रमन के फैलाव को रोकने के लिए जो मुल्भूत कदब है जैसा मैं कहता हूँ दवाई भी और कड़ाई भी मास पहनना है दोगज की दूरी बनाए रखना है साफ सफाई का अध्यान रखना है पर्सनल हाईजिन हो या सोशल हाईजिन पूरी तरह उसको बल देना पड़ेगा ऐसे कई कदम जिस पिछले एक साल से हम करते आये हैं फिर से एक बार उसको बल देने की जरूरत है फिर से इस बार आगरे करने के जरुपी हैं, उसमें हमें कड़ाई करनी पड़ें तो करनी चाहिए, जैसे हमारे कैपटन साब कह रहे थे हम कल से रख बड़ा कड़ाई करने का मूमन्ट चला रहे अच्छी बात है, मुझे लगता है कि हम सबने इस विशा में हिम्भत के साथ क करना पड़ेगा मुझे विश्वास है कि इनी विश्वों पर लोकों की जागुरुकता बनाये रखने में हमको सफलता मिलेगी मैं फिर एक बार आपके सुझाओं का धन्यवाद करता और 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 भी जो सुझाओं है आप जुरू भेजिए जो हॉस्पिटल के विश्व में ज तो उसको दूर करने के लिए कोई आवश्वास निरेने करने होंगे तो हेल्फ मिनिस्ट्री तूरंट कर लेगी और मैं भी उस पर ध्यान दूंगा लेकिन मैं कहता हूं कि हम अब तक जो लड़ाई जीचते आये हैं हम सब का सयोग हैं एक एक हमारा कोरोना वारियर का सयोग जनता जनारदन ने भी बहुत कोपरेट किया है हमें जनता से जूजना नहीं पड़ा है हम जो भी बाट लेते गए जनता ने विश्वास किया है जनता ने साथ दिया है और भारत विजे ही हो रहा है एक सो तीस करोड़ देश्वास्चों के एक जागरुपता के कारण एक सो जोड़ पाएं फिर से विश्य को बताएंगे मुझे पक्का विश्वास है कि जो अभी बडलाव नजर आ रहा है हम उस बडलाव को फिर से एक बार रोक पाएंगे फिर से हम नीचे की तरफ ले जाएंगे ऐसा मेरा पक्का विश्वास है आप सबने बहुत महनत किये हैं आप आपके पास इसके एक एक्सपडाई कीम बन चुकी है थोड़ा आप डेली एक बार दो बार पूछना शुरू कर दीजिए सब्ता में एक दो बार मिटिंग लेना शुरू कर दीजिए चीजे अपने आप गतिप पकड़ जाएगी मैं फिर एक बार बहुत शॉट नोटिस मे आप सबको आजकी मिटिंग में और अर्गनाइज की लेकिन फिर भी आपने समय निकाला और बहुत विश्तार से अपनी सारी जानकारिया दी मैं आपका बहुत बहुत आभार वेक्तर करता हूं धन्यवाद जी